नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC solutions with Anuj. आज हम 5 मार्च के Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। एक बार रिवीजन्स क्वेश्चंस कर लेते हैं 4 मार्च के। देखो पहला क्या है कि देश का पहला सेमीकंडक्टर फैब किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो वो किया जाएगा गुजरात में, गांधीनगर गुजरात में। ठीक है, उसके बाद है भारतीय फार्मों को मान्यता देने वाला पहला स्पेनिश राष्ट्र कौन बना है? वो बना है निकारागुआ। उसके बाद है हाल ही में जो विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया गया? 3 मार्च को मनाया गया। जो एनएसजी का नया महानिदेशक, एनएसजी का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ये किया गया है दलजीत सिंह चौधरी को, इंपॉर्टेंट है। हाल ही में किसे <clears throat> global achievement best teacher award से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है संजीव शर्मा को। ठीक है, उसके बाद आता है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा के छठे सत्र का आयोजन कहाँ किया गया है? नैरोबी, केन्या में। हाल ही में अंटार्कटिका की मुख्य भूमि पर पहली बार किस वायरस ने दस्तक दी? तो वो दी है बर्ड फ्लू ने। किस राज्य में चापचरकुट त्योहार मनाया गया? मिजोरम। देखो इंपॉर्टेंट है क्योंकि फेस्टिवल से रिलेटेड है, त्योहार से रिलेटेड है। हर पेपर में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा फेस्टिवल्स किस उसमें मनाया गया। तो याद रखना है कि जो चापचरकुट त्योहार है वो कहाँ मनाया गया है? मिजोरम में। हाल ही में संसद सुरक्षा का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो जो अनुराग अग्रवाल हैं उन्हें संसद सुरक्षा का प्रमुख नियुक्त किया गया है। और जो शून्य भेदभाव दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? 1 मार्च, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे 5 मार्च के Current Affairs की। ठीक है, देखो पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2024 कहाँ आयोजित किया गया? Where the international festival Gita Mahotsav 2024 was organised. तो ये ऑर्गेनाइज किया गया है श्रीलंका के कोलंबो में। ठीक है, कहाँ पे? श्रीलंका के कोलंबो में। देखो जो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव है श्रीलंका के कोलंबो में आयोजित किया गया है। आयोजन 1 से लेकर 3 मार्च, आयोजन 1 से लेकर 3 मार्च। थीम क्या है? वसुदेव कुटुंबम। ठीक है, उसके बाद जो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ पे हुआ था? कुरुक्षेत्र हरियाणा में। आपसे पूछ सकता है कि भाई 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? कुरुक्षेत्र हरियाणा में। 2024 का कोलंबियो श्रीलंका में। और जो अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का इतिहास है, मतलब जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी ईयर 1989 में, राष्ट्रीय पर्व घोषित किया गया था 2002 में। ठीक है, ये ध्यान रखना है।
उसके बाद देखो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गीता महोत्सव का आयोजन। साल 2019 में यह त्यौहार पहली बार देश से बाहर मॉरिशस और लंदन में मनाया गया। इसका आयोजन सितंबर 2022 में कनाडा में किया था, 2023 में कुरुक्षेत्र हरियाणा और 2024 में श्रीलंका। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन अप्रैल 2023 में ऑस्ट्रेलिया में किया गया था और जो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय गीता पार्क की स्थापना कनाडा में, ब्रैम्पटन कनाडा। अगर हम बात करें श्रीलंका की तो इसकी राजधानी क्या होगी? कोलंबो या श्री जयवर्धनेपुरा कोटे। मुद्रा क्या है? श्रीलंकाई रुपया। राष्ट्रपति हैं रानिल विक्रमसिंघे और प्रधानमंत्री हैं दिनेश गुणवर्धने। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भारत की जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश कौन बना? Which has become the first country to join India's Jan Aushadhi initiative. तो पहला देश कौन बना है? वो बना है मॉरिशस। कौन बना है? मॉरिशस। ठीक है, उसके बाद देख लेते हैं, मॉरिशस भारत की जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश बन गया है, जिससे मॉरिशस के लोगों को बेहतर गुणवत्ता वाली मेड इन इंडिया जेनेरिक दवाएं उपलब्ध होंगी और उन्हें इनका लाभ मिलेगा। इस परियोजना को डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स द्वारा वर्ष 2008 में जन औषधि योजना अभियान के नाम से शुरू गया। आपसे पूछ सकता है कि ये जो जन औषधि अभियान है ये किस वर्ष शुरू की गई? तो 2008 में। जो वर्ष 2015-16 में अभियान को पीएमबीजेपी प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के रूप में नया रूप दिया गया। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। उसके बाद अगर मैं बात करूं मॉरिशस की तो उसकी राजधानी क्या है? पोर्ट लुइस। मुद्रा क्या है? मॉरिशस रुपया। और प्रधानमंत्री हैं प्रविंदर जुगनौत। ठीक है, उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड, पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? Which become the first state in the country to issue five crore Ayushman cards. तो ये कौन बना है? यूपी। ठीक है, यहाँ के सीएम योगी आदित्यनाथ और गवर्नर आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश जो है वो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला देश का पहला राज्य बना है। <clears throat> आयुष्मान भारत एक सरकार के नेतृत्व वाली स्वास्थ्य सेवा योजना है जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 की सिफारिशों के आधार पर 23 सितंबर 2018 को शुरू की गई। आपसे पूछ सकता है कब शुरू की गई? 2018 को।
मैं बात करूं उत्तर प्रदेश की तो राजधानी आ जाती है अपनी लखनऊ, सीएम है योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, लोकसभा सीटें 80, राज्यसभा सीट 31, <clears throat> national park Dudhwa national park, Pilibhit national park, Amangarh, Ranipur wildlife sanctuary. ठीक है, अब कुछ Current Affairs देखते हैं उत्तर प्रदेश के। देश का पहला एआई सिटी लखनऊ, दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर वाराणसी, अयोध्या राम मंदिर 12 जनवरी, और जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संभल जिले में श्री क्लिक धाम मंदिर का शिलान्यास किया। ठीक है, यूपी सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला चौथा राज्य बना। जो अडानी ग्रुप है ने दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूद और मिसाइल कॉम्प्लेक्स कानपुर में लॉन्च किया है। ठीक है, उसके बाद आता है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ। देखो ये मिलिट्री एक्सरसाइज से रिलेटेड है। जो बायलैटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज है Samundra Laxman started between India and which country? तो ये स्टार्ट हुआ है इंडिया और मलेशिया के बीच। ठीक है, समुद्र लक्ष्मण। अगर हम बात करें भारत और मलेशिया की नौसेना ने अभ्यास समुद्र लक्ष्मण के तीसरे संस्करण के तहत विशाखापट्टनम में संयुक्त अभ्यास आयोजित किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? रक्षा मंत्रालय ने बताया कि संयुक्त अभ्यास का उद्देश्य दोनों नौसेनाओं के बीच संबंधों को मजबूत करना है। अगर हम बात करें मलेशिया की तो राजधानी कुआलालंपुर, मुद्रा मलेशियन रिंगिट, प्रधानमंत्री हैं अनवर इब्राहिम। ठीक है, उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हुए हैं, चौथा संस्करण हुआ है, उसमें किसने टॉप किया है? Who top the fourth edition of Khelo India University Games? तो जो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है उसने क्या किया है? टॉप किया है। कौन सा एडिशन हुआ है? फोर्थ एडिशन हुआ है। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी 32 स्वर्ण पदक, 18 रजत और 21 कांस्य के साथ के आई यू जी 2024 पदक तालिका में शीर्ष पर रही। दूसरे स्थान पर लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, तीसरे स्थान पर गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी। ठीक है, आयोजन कहाँ हुआ? गुवाहाटी, आसाम। शुभंकर क्या था? अष्टलक्ष्मी। ठीक है, उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ। हाल ही में राष्ट्रीय जन्म दोष जागरूकता माह 2024 किसके द्वारा लॉन्च किया गया? जो national birth defect awareness month है 2024, वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? वो लॉन्च किया गया है नीति आयोग के द्वारा। कब शुरू हुआ था? 2015 में। देखो फुल फॉर्म क्या होती है? National institution for transforming India. स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दिल्ली में है। अध्यक्ष है नरेंद्र मोदी। जो भी पीएम होगा वो नीति आयोग का क्या होगा? चेयरमैन होगा, अध्यक्ष होगा। आपने याद रखना है उपाध्यक्ष सुमन बेरी और सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम। ठीक है, उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर सेवन। जो सीमा सुरक्षा बल है, जो बीएसएफ है, उसकी पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? <clears throat> Who has become the first female sniper of border security force? तो वो बनी है सुमन कुमारी। कौन बनी है? सुमन कुमारी। देख लेते हैं एक बार, जो सीमा सुरक्षा बल है बीएसएफ, उनकी जो सब इंस्पेक्टर है सुमन कुमारी, सीमा सुरक्षा बल की पहली महिला स्नाइपर बन गई हैं। बीएसएफ की स्थापना हुई थी 1 दिसंबर 1965 में, मुख्यालय है नई दिल्ली में, अध्यक्ष है नितिन अग्रवाल। ठीक है, उसके बाद आता है question number eight, in which country will the headquarter of international big cat alliance be establish? तो इसका हेडक्वार्टर होगा इंडिया में, भारत में। याद रखना है क्या इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का मुख्यालय किस देश में स्थापित किया जाएगा? तो वो किया जाएगा <clears throat> इंडिया में। जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उसने <clears throat> 29 फरवरी 2024 को international big cat alliance IBCA की स्थापना को मंजूरी दे दी है। अलायंस का मुख्यालय कहाँ पे होगा? भारत में होगा। 2023-24 से 2027-28 पाँच वर्षों की अवधि के लिए 150 करोड़ रुपए की एकमुश्त बजटीय सहायता मिलेगी। उद्देश्य याद रखना थोड़ा कि बाघों, बड़ी दिल्ली परिवार की अन्य प्रजातियों तथा इनकी अनेक लुप्तप्राय प्रजातियों के संरक्षण के लिए अलायंस बनाया गया है। प्रधानमंत्री ने इसकी घोषणा बाघों के संरक्षण में भारत की भूमिका को महत्व देते हुए वैश्विक बाघ दिवस 2019 के अवसर पर एशिया में अवैध शिकार को रोकने के लिए की थी। ठीक है, <clears throat> उसके बाद आता है question number nine, the new species of head shield sea slug discovered which has been named after whom. ठीक है, तो ये है मेलानोक्लेमिस द्रौपदी। देखो ऑप्शन में नहीं है, मैं बताता हूं ये क्या है। देखो भारतीय प्राणी सर्वेक्षण जो जेड एस आई है, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, के वैज्ञा-, वैज्ञानिकों ने बंगाल की खाड़ी से हेड शील्ड समुद्री स्लग की एक नई प्रजाति की खोज की है। इस प्रजाति की खोज पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा तट पर हुई है। इस प्रजाति का नाम भारत की जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू के नाम पर रखा गया है। क्या नाम रखा है? मेलानोक्लेमिस द्रौपदी। याद रखना है मेलानोक्लेमिस द्रौपदी। यह प्रजाति दुनिया में कहीं नहीं पाई जाती है। यह प्रजाति एक छोटी अकशेरुकी प्राणी है जिसकी अधिकतम लंबाई सात मिलीमीटर तक होती है। यह भूरे काले रंग का होता है जिसके पिछले सिरे पर रूबी लाल धब्बा होता है। याद रखना है मेलन मेलानोक्लेमिस द्रौपदी, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा लास्ट क्वेश्चन आज का, जो ग्लोबल रिसोर्स आउटलुक रिपोर्ट है किसके द्वारा जारी की जाती है? ग्लोबल रिसोर्स आउटलुक रिपोर्ट वो जारी की जाती है यूएनईपी के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा? UNEP, United Nation Environment Programme. Global resource outlook 2024 report Kenya के नैरोबी में यूएनईपी मुख्यालय में छठी संयुक्त राष्ट्रीय पर्यावरण सभा के दौरान लॉन्च किया गया है, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ स्टेटिक जीके के बारे में। देखो, अजंता की गुफाओं का निर्माण, जो अजंता केव्स हैं, अजंता की जो गुफाओं हैं, उनका निर्माण किसके द्वारा किया गया? गुप्त शासक के द्वारा किया गया था, ठीक है। उदयपुर में सहेलियों की बावड़ी का निर्माण महाराणा फतेह सिंह ने करवाया था। आपसे पूछ सकता है कि जो उदयपुर है उसमें सहेलियों की बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? महाराणा फतेह सिंह ने करवाया था। नेपोलियन को क्या कहा जाता था? मैन ऑफ डेस्टिनी। नेपोलियन को क्या कहा जाता था? मैन ऑफ डेस्टिनी कहा जाता था। और जो रविंद्रनाथ टैगोर हैं उनको कवि गुरु कहा जाता था। रविंद्रनाथ टैगोर को क्या कहा जाता था? कवि गुरु। तोता ए हिंद के नाम से कौन प्रसिद्ध है या किसको जाना जाता है? वो जाना जाता है अमीर खुसरो, तोता ए हिंद, ठीक है, parrot of India. Silent Valley project किस राज्य में है? तो ये है केरला राज्य में, ठीक है। प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को डैश जोड़ती है, तो पनामा नहर जोड़ती है। यूएस और कनाडा के मध्य स्थित अंतर्राष्ट्रीय रेखा को क्या कहते हैं? 49 ई समांतर रेखा कहते हैं। और विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो वो होनी चाहिए 30 वर्ष, 30 ईयर्स, ठीक है। ये हमारे आज के करंट अफेयर्स हुए कंप्लीट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।